आदाब, आज मैं आपको मकबरा जहांगीर दिखाता हूँ। मुग़ल शहनशाह सलीम नूरुद्दीन जहांगीर 30 अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर को फ़तेहपुर सीकरी में पैदा हुए। अपने वालिद अकबर आज़म की वफ़ात के बाद तीन नवंबर 1605 को तख्त नशीन हुए। शहनशाह जहांगीर ने मुतअद्दिद मुफीद इस्लाहात नाफिज़ की। कान, नाक और हाथ वगैरह काटने की सज़ाएँ मनसूख की। शराब और दीगर नशा आवर अशिया के इस्तेमाल हुक्मन बंद किया। कई नाजायज़ टैक्स ख़त्म किए। ख़ास ख़ास दिनों में जानवरों का ज़बीहा बंद कर दिया। फरियादियों की दादरसी के लिए अपने महल से एक जंजीर लटका दी, जिसे जंजीर अदल कहा जाता था। 28 अक्टूबर 1627 को कश्मीर से वापसी पर रजवाड़ी कश्मीर में उनकी वफ़ात हुई। मकबरा जहांगीर दरिया रावी लाहौर के दूसरे किनारे शाहदरा के एक बाग दिलकुशा में वाक़ है। जहांगीर की बीवी मलका नूरजहां ने इस इमारत का आगाज़ किया और उनके बेटे शाहजहां ने इसे पाए तकमील तक पहुँचाया। इस मकबरे को पाकिस्तान में मुग़लों की सबसे अज़ीम यादगार माना जाता है। मेरे अल्फाज यहाँ तक। वीडियो देखने का बेहद शुक्रिया।